कुछ दिन बाद राजस्तान में आचासीता लग जाएगी और फिर नॉबर एंड या दिसंबर के प्रावण में चुनाओं होंगे और इन चुनाओं में योगों का बड़ा मेहतुपून योगदान होगा और जीत की चावी योगों के पास होगा चाली से पचास लाग शिक्सित युवा विरुजगार है उनके परिवार के सदेशे हैं और ग्रेजिशन करने वाले वह वह विरुजगार अलग है योगं से संवात किया जाएगा और 10 अक्टूंबर तक लगतार योग जोँ से संवात किया जाएगा कि कौनची पार्टी योओ ईतिशी है और इनके प्लान है और कि जाना जाएगा सकते और इस धोरां राज्य सरकार के पास पी कोंगरे सशकार के समय है कि युआ वे रोजगारू की विभनमांगों को पूरा करनें कि चाहे वह प्रक्यादिन 101 प्रौकह हो चाहे नई प्रौकह के एक लाइपल्या की जोशना, कि वह मामिला हो चाहिए नियों संसोदन का मामला हो चाहिए बजट की गोष्णा हो चाहिए गुज्ञात और लख्रयों सम्झोति की मामला हो 2013 में वीजीदी सरकाराई 2018 में कॉम्जे सरकाराई और उस समय योओं ने साथ दिया वही सर्काराई और इस बार भी योओं के पास जीत की चावी होगी और हम सम मिलकर निने लेगे कि किसको समर्तन देना किसके साथ जाना है इसलिए कल की मीटिंग में तो पून है योओं विरुजगारों के साथ कल राश्तान विरुजगार एकित महासं कारेले में 11 वजे जन समात करूँगा उसके बाद विविन जगह जाकर योओं से समात करके 10 तारिक तक हम लोग पूरी रणीती तियार करेंगे किसके साथ है कि हम लोग योग क्लिक क्या बेदरिंग कर सकते हैं यह चुनाव मैं तुपूर्ण है मैं बार बात पहले भी कह चुका हूं कि चुनाव में योओं के बड़ी भूमिका होगी और जीत की चाब योओं के पास होगी कि अब देखते हैं कि राजय सरकार आज की कैबिनेट मीटिंग में और जो कुछ दिन बचे आशा सीता लगने में क्या योओं की मंगों को पूरा करके योओं को वना पाती है अपने साथ लापाती है क्या अन्यदल योओं की पीड़ाओं को समझते हुए वो योओं से संप किसको देना सत्ता में किसको लिकाना लेकिन बड़े भूमिका योओं को होगी और जीत की चावी योओं के पास होगी तंजेवाद